रीटा एक अंग्रेजी मीडियम से पढ़ी लिखी लड़की थी, लेकिन उसकी शादी एक ऐसे गांव में हो जाती है जहां कोई भी इंग्लिश समझता ही नहीं था।
बहू जरा काम दिए थे तुमका, काम किए कि नहीं?
यस, कर दिया।
बहू ई तुम अपनी अंग्रेजी इया मत बोला करो, हमका कछु समझ नहीं आवत।
से थोड़ा बहुत इंग्लिश इज गुड।
गुड़? बहू जो तुमका गुड़ चाहिए तो ऊ रसोई में ही रखा है, इया नहीं है।
गुड़ नहीं गुड, मतलब अच्छा।
गुड गुड़ गुड़ हो के गुड़ हो, हमका कोई मतलब नहीं है। ये तुम्हारी अंग्रेजी तुम्ही को प्यारी हो, हमसे तो तुम हिंदी में ही बोला करो।
सास इतना कहकर वहां से चली जाती है। रीटा भी किचन में जाकर अपना काम करती है। ओ my God, सब्जी तो फिनिश हो गई है। फिर रीटा सास के पास जाती है।
मॉम। का मोम? बहू मोमबत्ती वहां किचन में ही रखी रही, यहाँ नहीं है।
अरे मॉम मतलब माँ जी।
तो सीधा ही बोल दो ना बहू का काम है।
मॉम वेजिटेबल खत्म हो गई है।
कौन सी टेबल?
अरे सब्जी खत्म हो गई है।
तो बहू अब तो बाजार ही जाना पड़ेगा, अब घर में तो सब्जी ना ही है।
डोंट वरी मॉम, मैं चली जाती हूँ। फिर रीटा बाजार जाती है, वहां उसे एक ठेले वाली दिखाई देती है। हेलो दीदी।
ई का बोल रही हो बहन जी, काहे हिले हम? हम सीधे खड़े ही ठीक हैं, तुमका सब्जी लेना है तो लो, वरना कोई बात नहीं।
नो।
आठ नौ दस जितनी लेनी है ले लो, हमका तो बस पैसों से मतलब है।
ये वेजिटेबल कितने की है?
टेबल फेबल यहाँ नहीं मिलेगा, ऊ तुमका आगे दुकान पर मिलेगा, हमरे यहाँ तो सब्जी ही मिलेगी।
इस गांव में किसी को कुछ समझ ही नहीं आता है। वेजिटेबल मतलब सब्जी।
तो सीधा काहे नहीं बोलती बहन जी?
ओके, ये लेडी फिंगर कितने की है?
ई का बोलत रही तुम? देखो बहन जी, ज्यादा अंग्रेजी हमका नहीं आवत, मगर ई लेडी फिंगर का मतलब हमका पता है।
ओह, तो दे दीजिए लेडी फिंगर।
हम लेडी यानी औरत हैं और तुम हमार फिंगर यानी अंगुली मांगत रही। तुम्हार दिमाग खराब हुई गवा है का?
नहीं दीदी, लेडी फिंगर यानी भिंडी होता है।
हमका लागत है तुम्हार दिमाग खराब हुई गवा है। हम कब्बू से देख रहे हैं तुमका कोई भी बात सीधे तरीका से करना ही कोना आता है। तुमका हम तुम्हार लेडी एडी फिंगर दे देवत हैं, पर बहन जी अब हमका बख्श दियो, अब सब्जी लेकर तुम यहाँ से जाओ।
रीटा बेचारी निराश होकर घर आ जाती है।
आ गई बहू, ले आई सब्जी।
हाँ माँ जी, लाकर रख दी है।
का हुआ, काहे मुंह उतरा रखा है तुहार?
फिर रीटा सास को सारी बात बताती है।
तो उसमें का हुई गवा बहू, ई गांव है, तुम्हारी तरह यहाँ कोई ई अंग्रेजी नहीं जानत।
पर मॉम लिसन।
लेसन अब ऊ का का बहू?
नो लिसन।
नौ लेसन बहू, तुमका पता तो है ई घर में कोनो भी इतना लहसुन नहीं खावत।
नहीं माँ जी, लिसन मतलब सुनिए।
ई का अंग्रेजी का रोना तुमने लगा रखा है बहू, न जाने तुमका ई बात कब समझ आएगी कि अब तुम शहर में ना ही रहती, ई गांव है, यहाँ हिंदी ही बोली जावत है।
माँ जी पर थोड़ा बहुत इंग्लिश तो सबको आना चाहिए।
ई न जाने तुहार अंग्रेजी का भूत कब उतरेगा बहू, हम तो बहुत परेशान हो गए हैं। जरा सा घर से बाहर निकलो पूरा मोहल्ला हंसता है। सब कहत रहे कि बहू तो तुहार बिलायत से आई हो, ऐसा अंग्रेजी बोलत रही। न जाने हमार पुत्तन बेटा के कौन से करम फूटे रहे बहू, जो ऊ तुमका बिहा कर ले आए।
पर माँ जी मुझे इंग्लिश बोलना बहुत पसंद है।
छोड़ दो बहू तुम ही अंग्रेजी, इतना समझ लो जैसा देश वैसा भेष, समझ गई बहू।
फिर बेचारी रीटा सास की ओर देखती ही रह गई और समझ गई इंग्लिश ये गांव में उसके कोई काम नहीं आएगी।